होटल में बनने वाली मुलायम गार्लिक नान का स्वाद तो हर किसी ने लिया होगा जब काजू, पनीर और डाल फ्राई के साथ इसे परोसा जाता है तो खाने का स्वाद दो गुना हो जाता है कई लोग तो सिरफ इस गार्लिक नान का स्वाद लेने के लिए होटल में जाते हैं नान के उपर लसुन और हारे धने के फ्लेवर के तो क्या ही कहने आप भी अगर गार्लिक नान खाना पसंद करते हैं तो इसका स्वाद लेने के लिए आपको होटल जाने की कोई जुरूइत नहीं है इसे आसाने से घर में ही तियार किया जा सकता है तो हेलो अब्रिवान वेलकम तो माई चैनल तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बॉल मिलिया दो कफ मैदा वान टी स्पून शूगर वान टी स्पून एस्ट वान टी स्पून सॉल्ट और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद एक साइड में रख देंगे अब हम एक पाउल में 3 टी स्पून योगर लेंगे अब हम इसमें एड करेंगे 2 टी स्पून वेजिटेबल ओल इसमें एड करेंगे 150 ग्राम वाम वार्म वार्टर इसे भी अच्छे से मिक्स करने लेंगे अब हमने जो मिक्चर रेडी करके रखा था वह उसमें एड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे तब तक चलाएंगे जब तक ही अच्छा एक डो की फोर्म में ना आ जाए अब हम इसे क्लिंग फिल्म के साथ कवर करके एक से डEEढ़ गंटे के लिए रूम टेमप्रेशर पर रखेंगे जब तक कि ये साइज में डबल ना हो जाए अब पूरा जैट घंटा होगा है और हमारा डो साइज में डबल हो जगा अब हम इसे हातों से अच्छे से गूंद लेंगे थोड़ा-थोड़ा मैदा आड़ करके इसे थोड़ा टाइट कर लेंगे टाइट करने के बाद एक तेबल स्पून वेजिरिबल ओयल लगाएंगे और इसे भी अच्छे से गूंद लेंगे अब हमारा डो तेयार हो चुका है इसे हम चार पीसिस में डिवाइड कर लेंगे और इस तरीके से इसकी लोईया बनाने आप थोड़ा सा सूका मैदा लेंगे और इसे से बेल लेंगे आप चाहे तो गोल भी बेल सकते हैं और आप चाहे तो लंबाई में भी बेल सकते हैं जैसा आपको अच्छा रखता है वैसे आप बेल सकते हैं अब मैंने नॉन्स्टिक पैन लिया और इसे लो फ्लेपर पलट पलट कर तब तक पकाया जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो गया अब जो मैंने पहले से पेस्ट बना कर त्यार किया था वह हम इस पे लगा लेंगे इस पेस्ट को बनाने के लिए आपको चाहिए बटर, पीसी हुई गारलिक और पार्सली इसको अच्छे से मिक्स करके आप पहले सी बना कर त्यार कर सकते हैं अगर आपको मेरी ये रेसी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए तैंक यू फॉर वाचिंग